Hello everyone, I hope you all are fine. Welcome to Celeb Chit Chat with Mannu. In today's video, we will talk about Kirti Rawat. As we all know कि kirti rawat ki shaadi जो कि ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को होने वाली थी वो कैंसिल हो चुकी है। एंड गाइस अब ये शादी नहीं हो रही है। एंड ये न्यूज़ आते ही सारे ही फैंस को बहुत बड़ा झटका लगा है। एंड सभी लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार अचानक से इतना बड़ा डिसीजन क्यों लिया गया, क्यों ऐसा हो रहा है कि कीर्ति एंड saransh की शादी टूट चुकी है, इसके पीछे का रीजन क्या है। तो गाइस इसके पीछे का असली रीजन मैं आप लोग के साथ में इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाली हूँ, तो इसे बिल्कुल भी स्किप मत करिए और स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिए। एंड अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। So guys as we all know कि रावत फैमिली काफ़ी पॉपुलर है भम्मू एंड पाई की वजह से। Secondly guys Neetu Bisht and Lakhan की वजह से भी ये फैमिली बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। पर गाइस रावत फैमिली की इकलौती बेटी है kirti rawat, जो कि एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर ही हैं। हालांकि गाइस उन्हें बहुत सारे लोग नहीं भी जानते हैं। तो मैं आप लोग को बता दूं कि रावत फैमिली की इकलौती बेटी है kirti rawat. अगस्त 223 में कीर्ति का रिश्ता पक्का हो गया था। एंड गाइस ये एक लव मैरिज थी। उन्होंने saransh malhotra को अपने पार्टनर के रूप में चूज किया था, जिसके बाद दोनों ने सगाई की पिक्चर्स भी शेयर किए थे। सारी चीजें काफी अच्छी चल रही थी। शादी की प्रिपरेशन के साथ में ये लोग ब्लॉग्स भी कंटिन्यू शूट कर रहे थे। हर एक दिन कहीं ना कहीं ये चीजें बताई जाती थी कि शादी में इस तरह से वेन्यू बुक किया जाएगा, इस तरह से ड्रेसेस रहेंगी। सारी चीजें गाइस बहुत अच्छी थी। पर इसी बीच एक बहुत बड़ा झटका सारे ही फैंस को तब लगता है जब आज से लगभग पाँच से छह दिन पहले कीर्ति ने अपने ऑफिशियल अकाउंट पर एक वीडियो अपलोड किया, जिसमें उन्होंने अपने सारे फैंस को ये न्यूज़ कंफर्म कर दी है कि उनकी शादी जो कि ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को होने वाली थी मिस्टर saransh malhotra से, वो कैंसिल हो चुकी है। जी हाँ गाइस, ये शादी कोई पोस्टपोन नहीं की गई है बल्कि कैंसिल कर दी गई है। इससे पहले ही फैंस को ये सारी चीज़ों के डाउट्स आ गए थे because उन्होंने अपने रिश्ते एंड रोके से रिलेटेड सारे ही पिक्चर्स डिलीट कर दिए थे सारे ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से। सो इस चीज़ का डाउट तो फैंस को पहले ही आ गया था। हालांकि कीर्ति के अपने चैनल पर इस चीज़ को एक्सेप्ट करने के बाद फाइनली ये चीज़ ऑफिशियल हो चुकी है कि कीर्ति एंड saransh की जो शादी ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को होने वाली थी वो अब कैंसिल हो चुकी है। इसके बाद से गाइस सारे ही फैंस जानना चाहते हैं कि आखिरकार ये शादी क्यों टूटी है, इसके पीछे का असली रीजन क्या है। सो गाइस ऑब्वियसली कीर्ति ने कुछ भी डायरेक्टली नहीं बताया है because कीर्ति एक काफी काइंड एंड हम्बल लड़की हैं और वो नहीं चाहती कि उनके एक्स इन लॉज की किसी तरह से कोई भी बेइज्जती हो सोशल मीडिया के ऊपर, because guys वो लोग अपने आप को डिफेंड करने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर नहीं आ सकते। वहीं बात करें कीर्ति की फैमिली की तो गाइस ये सारे ही लोग सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिव रहते हैं।
पर गाइस इनडायरेक्टली उन्होंने अपने फैंस को हिंट दे दी है ये शादी टूटने का जो मेन रीजन है वो क्या है। एक्चुअली गाइस इन दोनों की ही डेस्टिनेशन वेडिंग होने वाली थी, जिसका सारा का सारा खर्चा कर रहे थे कीर्ति के फादर यानी कि पाए। सो गाइस उसके बाद से भी saransh की फैमिली की तरफ से काफी सारे डिमांड्स आते जा रहे थे एंड कीर्ति की फैमिली ने हर एक डिमांड को पूरा करने की कोशिश की गाइस, क्योंकि ऑब्वियसली उन्हें अपनी बेटी की शादी करानी थी और वो नहीं चाहते थे कि उनकी किसी कमी की वजह से ये रिश्ता टूटे। सो गाइस इसी तरह से saransh की फैमिली की तरफ से डिमांड्स पे डिमांड्स आती जा रही थी, वहीं शादी के खर्चे में भी वो एक रुपये भी नहीं दे रहे थे। ये सारी चीजें गाइस कीर्ति ने खुद ही अपने चैनल पर बोली हैं। उसके बाद गाइस कहीं ना कहीं एक पॉइंट पर आकर जब कीर्ति की फैमिली बहुत ज़्यादा झुकती जा रही थी, क्योंकि उन्हें अपनी बेटी की लाइफ बचानी थी, उन्हें नहीं चाहिए था कि उनकी बेटी की शादी टूटे, इस वजह से वो हर एक स्टेप पर झुकते जा रहे थे। वहीं बात करें saransh की, तो saransh ने एक पॉइंट पर आके कीर्ति के लिए स्टैंड नहीं लिया और उन्होंने केवल और केवल अपनी फैमिली के बारे में सोचा। इनडायरेक्टली कीर्ति ने सारी चीजें फैंस को क्लियर कर दी हैं कि saransh guys शायद उनकी गलत चॉइस थे, because उन्होंने एक टफ सिचुएशन में कीर्ति का सपोर्ट नहीं किया, ना ही कीर्ति के लिए स्टैंड लिया और वो केवल और केवल एक अच्छे बेटे बन के रह गए, ना कि एक अच्छे पति या फियांसे। एंड गाइस एक और शॉकिंग चीज ये है कि kirti ki shaadi saransh के साथ कैंसिल हो गई है। इस चीज की न्यूज गाइस उनको saransh या उनकी फैमिली की तरफ से नहीं मिली थी, बल्कि उनके म्यूचुअल फ्रेंड्स के थ्रू ये चीज उन तक पहुंची थी कि अब उनकी शादी कैंसिल हो चुकी है। तो ये चीज कीर्ति के लिए काफी ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग थी। एंड अब मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ कीर्ति के पिक्चर्स के नीचे आए हुए कुछ कमेंट्स जिनके रिप्लाई भी कीर्ति ने किए हैं। सो गाइज ये कुछ कमेंट थे जो कि ये शो कर रहे हैं कि कीर्ति के जो इन लॉज हैं उनकी तरफ से जो नताशा मल्होत्रा है वो कहीं ना कहीं कीर्ति को डिफेम करने का काम कर रही हैं। आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कीर्ति का एक लंबा चौड़ा comment. So guys rawat family की तरफ से तो मल्होत्रा फैमिली के लिए कोई भी डिफेम करने वाली चीज नहीं बोली गई है, पर अपोजिट साइड में कहीं ना कहीं कीर्ति को डिफेम किया जा रहा है एंड ये चीज खुद कीर्ति भी मान रही हैं। हालांकि गाइस अभी कीर्ति जो है वो काफ़ी ज़्यादा सैड हैं और अपने इस लॉस से ओवरकम करने की कोशिश कर रही हैं, जिसमें उनकी पूरी फैमिली उनका फुल सपोर्ट भी कर रही है। आप लोग के क्या व्यूज हैं इसके ऊपर please let me know in comment section. If you like this video then please hit the like button, do subscribe to my channel for more interesting videos, press the bell icon to never miss any update.